नौश्कार आज मैं आपके लिए लाया हूँ वाट्सअप में एडवीन और किसी पर्प्टिशिपन को किस तरह से एड़ करते हैं तो सबसे पहले हम वाट्सअप पे जाएंगे वाट्सअप जाने के बाद में राइट कार्नर पे त्री डॉट दिखेंगे हमें यह देखिए तीन डॉट दिख रहे हैं इसके उपर हम क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद में ग्रूप इंफो पे क्लिक करेंगे यह दिखिए ग्रूप इनपो करने के वाद में यहाँ दो आप्शन हमें मिल जाएंगे ये है ग्रूप सेटिंग और ये है पार्टिसिपंट अब ये ग्रूप सेटिंग में क्या होता है? कि हमारे अलावा किसी को एडमिन बनाना है तो वो हम ये group setting में click करके उसको admin बना सकते कि हमारे अलावा और किसी को authority है जो किसी phone number को add कर सके और participant ये होता है कि जो admin होता है उसी को authority होती है कि वो किसी को भी mobile number इसमें add कर सके है तो ये दो option है तो सबसे पहले मैं आपको इसी option के ओपर click करके बताता कि Group Setting में यह देखिए Edit Group Admins यह है admin अगर आपको अपने अलावा किसी को और admin बनाना हो उसको आईटरीटे देना हो तो यह Edit Group Setting में हम उसको edit करेंगे उसका नाम लिखेंगे उसका phone number डाइल करेंगे तो वो group admin हो जाएगा और यह add participant अगर किसी का mobile number हमें याड़ करना है इसमें से तो उसका नाम के ओपर क्लिक करेंगे उसका mobile number याड हो जाएगा और हो हमारे group में जूड जाएगा तो इस तरह से एक add participant पर हम किसी का number add कर सकते और किसी को admin बनाना हो तो group editing में कर सकते हैं क्योंकि बहुत बार क्या होता है हम हमारे अलावा और किसी को भी admin बनाना चाहते हैं उसके लिए यह option दोरनों होते हैं और यह option उसी के पास होते हैं जो group admin होता है अधरवाइच कि दूसरे के पास यह option नहीं आते हैं बस आज के लिए मेरी यही video थी कि group setting में किस तरह से admin हम किसी को बना सकते हैं और किसी का mobile number किस तरह से add कर सकते हैं Thank you दोस्तों मेरा नाम देविदास मेरे चैनल का नाम है देविदास ठावरे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए Thank you very much